नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी नेक की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। यहाँ पर इस lace के साथ में हम ये नेक की डिज़ाइन बनाएँगे। जालीदार सी ये बहुत ही सुंदर सी lace है और हमने इसके लिए कुर्ती को कट किया हुआ है और पेपर कैनवास लिया है। यहाँ पर हम नेक की विड्थ तीन इंच पर मार्क करेंगे और नेक लेंथ सात इंच पर मार्क करेंगे। ये फोल्डेड भाग से यहाँ पर एक इंच एक इंच पर मार्क करना है और इस पॉइंट को यहाँ से मिला देंगे। यहाँ पर टोटल लंबाई हम तेरह इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ तेरह इंच पर भी सीधा सीधा ये एक इंच का मार्क करना है। इस पॉइंट को आगे वाले पॉइंट से मिला देंगे, ये सेम साइज़ रखेंगे। फिर इस नेकलाइन के आगे हम लगभग एक इंच जितना हम नेक के डिज़ाइन के लिए रखते हैं उतना हिस्सा रख के इसे कट करेंगे। सेंटर से ये हिस्सा भी निकाल देंगे और इस तरह से ये हमारी नेक लाइन है और इसे फैब्रिक पे पेस्ट करना है। यहाँ हमने फैब्रिक पे पेस्ट कर दिया है और साइड से पट्टी फोल्ड करके सिलाई भी ले ली है। अभी हमें कुर्ती लेनी है। कुर्ती का राइट साइड में इस राइट साइड में प्लेस करेंगे। सेंटर से सेंटर मिलाना है। यहाँ सेंटर से सेंटर मिला के हम कुछ पिनअप्स अटैच करेंगे और जो कैनवास है वहाँ उसके पास पास में सिलाई लेनी है। ये सिलाई होने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे। यहाँ जो कॉर्नर्स हैं उनमें कट देना है, सिलाई पे कट ना आए इस बात का ध्यान देना है। और यहाँ पर जो ये कॉर्नर है वहाँ पर नोच देंगे और इस पट्टी को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। रॉन्ग साइड में टर्न करने के बाद इसके ऊपर ही सिलाई देंगे जिससे ये पट्टी यहाँ पर दब जाए।
इस तरह से हमारी नेक की फिनिशिंग हो गई है। उसके बाद में हमें एक रेप की स्ट्रिप लेनी है। जो हमारी lace है उसी कलर में हमने ये रेप की स्ट्रिप लेनी है। यहाँ पर इस रेप की स्ट्रिप को एक साइड से टर्न करना है, फोल्ड करना है इस तरह से, और इसके ऊपर हम सिलाई लेंगे। ये हमें पाइपिंग के लिए यूज़ करनी है नेक के ऊपर। इस पट्टी को, इस रेप की स्ट्रिप को हमें इस तरह से राइट साइड में, नेक के राइट साइड में रखना है और रॉन्ग साइड में रखेंगे हम, जैसे हमारी जो कुर्ती है वो रॉन्ग साइड में शो हो इस तरह से, और इसके पास पास में सिलाई लेंगे। एकदम क्लोज हम सिलाई लेंगे। जैसी पाइपिंग आप चाहते हैं, चौड़ी पाइपिंग चाहते हैं तो आप ज़्यादा गैप रख सकते हैं, और पतली चाहते हैं तो पास पास में सिलाई लेनी है। फिर इसे टर्न करेंगे रॉन्ग साइड में। इस तरह से ये कुर्ती के राइट साइड में अटैच हो गई। फिर इसे रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे तो हमारी पाइपिंग आ गई है और पाइपिंग के पास पास में हम सिलाई लेंगे। इस तरह से हमारी ये पाइपिंग अटैच हो गई है नेक के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद में सेंटर का जो पीस था हमारा कैनवास का, उसे हमने इस तरह से फैब्रिक के ऊपर आयरन से पेस्ट किया है और इसके किनारे पे हमने सिलाई ली है। और यहाँ पर देखिए इसे फोल्ड करेंगे ऊपर से पूरा, जितना ये कैनवास है उतना ये पूरा फोल्ड करके ऐसे ही एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे जैसे आगे रखा है। अब देखिए एक साइड में ये पूरा फोल्डेड है और बाकी तीनों साइड में इसका मार्जिन है। और जो हमने सिलाई ली है उस सिलाई के ऊपर ऊपर एक और सिलाई लेंगे।
इस तरह से ये पीस हमें कुर्ती के सेंटर में इसे प्लेस करना है। हमारे यहाँ सिलाई शो हो रही है तो उतना हिस्सा ही हमें यहाँ पर रखना है। तो ऊपर से फोल्डेड वाला हिस्सा ऊपर की ओर रखेंगे और बाकी ये हिस्सा इस तरह से हम अटैच करेंगे। इस तरह से सेंटर का पीस हमारा अटैच हो गया है यहाँ पर। अभी हम यूज़ करेंगे हमारी lace को। इस lace को यहाँ पर इस तरह से अटैच करना है। यहाँ जो पाइपिंग है उसके थोड़ा सा क्लोज लेते हुए हम इस lace को स्टिच करेंगे। यहाँ पर जो हल्का सा ये शेप है, इसको यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ नहीं करेंगे और सीधी सीधी lace को हल्की सी टर्न करेंगे। फिर नीचे से जो कॉर्नर्स है, यहाँ पर lace को इस तरह से घुमाकर दूसरी साइड में सीधी ले लेना है और ऊपर से ये जो हमारी एक्स्ट्रा ये ऊपर उभरी हुई रहती है, उसके अंदर एक प्लेट बना के इसे दबा देंगे। जैसे हम कोई भी lace दुपट्टे पे अटैच करते हैं या साड़ी पे अटैच करते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर एक हल्की सी प्लीट्स आएगी, वो फिनिशिंग के साथ में रहेगी। और फिर यहाँ पर सुई को अटका कर दूसरी साइड में जाएंगे। यही तरीका ये दूसरे कॉर्नर पे भी करना है और हमें यहाँ पर ये lace को आगे घुमा देना है। यहाँ पर देखिए ये हल्का सा ये हिस्सा ये कॉर्नर की तरह अंदर की ओर दबा हुआ है और ये lace हमारी यहाँ दोनों कॉर्नर से अच्छे से अटैच हो जाएगी। सुई को यहाँ पर अटका दिया, फिर आगे वापस यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। एक साइड की ये lace हमारी अटैच हो गई। अभी दूसरा हिस्सा जो है हम उसके ऊपर स्टिच करेंगे। तो उसके ऊपर के हिस्से में यहाँ पर देखिए जो ये तीन पत्तियाँ ऊपर एक्स्ट्रा में दिख रही है उसके पहले पहले सारा जॉइंट है, तो उसके ऊपर हम सिलाई लेंगे। तो यहाँ पर ये पूरी lace अच्छी तरीके से अटैच हो जाएगी। और उसके बाद में एंडिंग में आप चाहें तो कोई भी फैब्रिक ग्लू यहाँ पर ले सकते हैं और उससे इन लेसेस के हिस्से को चिपका सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए ये जो कॉर्नर्स हैं ये भी अच्छे से सेट हो जाएँगे और जो प्लीट्स है उसके ऊपर एक सिलाई लेके वापस उसके पास आएँगे। इस तरह से ये पूरी lace फिनिशिंग के साथ में अटैच हो जाएगी। इस तरह से ये lace हमारी अटैच हो गई है और एक्स्ट्रा lace को हमने कट किया है और बहुत ही सुंदर तरीके से ये lace अटैच हो गई है। इसका लुक भी बहुत अच्छा आया है। इस पाइपिंग के साथ में इसकी जो फिनिशिंग है और ज़्यादा अच्छी रहेगी। उसके बाद में हम ये सुंदर से बटन यूज़ करेंगे। ये बहुत ही सुंदर से बटन है और इससे इसका लुक lace के साथ में बहुत अच्छा हो जाएगा। lace भी हमारी जालीदार है और बटन भी बहुत ही महीन मोती के साथ में है। इस तरह से हमारी ये डिज़ाइन बनके कंप्लीट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आगे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.